अपराजिता का पौधा बहुत ही खूबसूरत पौधा होता है। एक वाइन होती है जिसमें बहुत सारे कलर्स के फ्लावर्स आपको मिल जाएँगे, जैसे कि पर्पल कलर है, वाइट कलर है, पिंक कलर है, बहुत सारे कलर्स इसमें आते हैं। ये सिंगल पैटर्न, डबल पैटर्न, कई तरीके के इस पर फ्लावर्स आते हैं। बहुत ही आसानी से ये ग्रो हो जाता है। अगर आप इसे एक बार अपने गार्डन में ऐड करते हैं तो ये सालों साल आपके गार्डन में बना रहेगा। बहुत ही शुभ पौधा माना जाता है, घर के लिए बहुत ही शुभ पौधा माना जाता है, तो हम सभी को ये अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करना चाहिए। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि इसको सीड से ग्रो कैसे करेंगे, और इसको सीड से ग्रो करना बहुत ही आसान होता है, लेकिन हम इसको अगर परफेक्ट टाइम पर अगर हम इसको ग्रो नहीं करते हैं तो इनके सीड्स भी ग्रो नहीं होते हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने मई में इसके सीड्स ग्रो किए थे तो इसका रिजल्ट इतना बेकार रहा था कि मैंने 10-12 सीड्स लगाए थे जिसमें से एक भी सीड्स ग्रो नहीं हुआ था। तो ऐसा नहीं है कि हम किसी के सीड्स कभी भी लगा लें तो वो ग्रो हो जाएंगे। तो इस तरीके से मैंने ये सीड्स मई में लगाए थे तब ग्रो नहीं हुए थे। फिर मैंने इसके जुलाई में सीड्स लगाए तो उसका रिजल्ट मैं इस वीडियो में आपको दिखाऊंगी और ये भी बताऊंगी कि उन सीड्स को ग्रो होने में कितना टाइम लगा था, कितने टाइम तक अगर वो सीड्स ग्रो नहीं होते हैं तो आपको उनका इंतज़ार नहीं करना है और हमें फिर से सीड्स लगाने हैं। कभी-कभी सीड्स ख़राब होने की वजह से हमारे सीड्स ग्रो नहीं होते हैं। मैं जब भी कोई भी सीड्स रखती हूँ तो इस तरह की एयर टाइट पॉलीथीन का यूज़ करती हूँ, जिससे कि हमारे सीड्स ख़राब नहीं होते हैं। तो आप भी इस तरीके से अगर आप कहीं से सीड्स ला के रख रहे हो या अपने गार्डन से ही सीड्स कलेक्ट कर रहे हो तो इस तरीके की पॉलीथीन का यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए, मैंने इनको सीड्स मैंने जो जुलाई में लगाए थे, जुलाई का बहुत ही परफेक्ट टाइम होता है सीड्स ग्रो करने का, बस बहुत ज़्यादा बारिश नहीं हो रही हो। तो ये मैंने जो सीड्स लगाए थे इनको ग्रो होने में मैं बिल्कुल आप लोगों के साथ सही शेयर करूंगी कि इनको जो मेरे जो दो प्लांट बड़े-बड़े दिख रहे हैं इनको ग्रो होने में सिर्फ चार या पाँच दिन लगे थे कि उनके सीड्स ग्रो होने होना स्टार्ट हो गए थे। इन प्लांट इन सीड्स को लगाए हुए मुझे आज दस दिन हो चुके हैं, जिसका मैं आपको रिजल्ट दिखाती हूँ कि दस दिन में ये इस तरीके से कुछ सीड्स अभी निकल रहे हैं और कई मेरे इनकी ग्रोथ स्टार्ट हो गई है। बारिश में इनकी ग्रोथ बहुत अच्छी होती है, तो इसकी अपडेट भी मैं आपको देती रहूँगी कि इनकी ग्रोथ कैसी चल रही है। और डेढ़ महीने में ये प्लांट फ्लावरिंग पर आ जाता है, तो वो क्योंकि इस टाइम इसकी ग्रोथ बहुत जल्दी होती है बारिश में। अगर आपने सीड्स लगाए हैं और बहुत ज़्यादा तेज़ बारिश हो रही है तो इनको आप शेडेड एरिया में रख दीजिए, जिससे कि बारिश का पानी नहीं जाए, नहीं तो आपके सीड्स ग्रो नहीं होंगे। तो फ्रेंड्स, इसके आगे अपडेट लेने के लिए अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो पसंद।